हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT एक्सपर्ट ट्रिपल सिक्स पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे गाइस वो मंथली रीडिंग होगी और मैंने ज़ोडिएक साइन लिया है एरीज़। एरीज़ यानी Mesh Rashi. उनकी पर्सनल लाइफ में क्या होने वाला है, प्रोफेशनल लाइफ में क्या होने वाला है, ये मैं चेक करने वाली हूँ। रीडिंग में जाने से पहले एक छोटी सी बात है जो आपको समझनी होगी, ठीक है। एक तो कोई मेरे नाम से आपको मैसेज करता है, मेरी फ़ोटो डाल के मेरे चैनल के नाम से आपको मैसेज कर रहा है, तो प्लीज़ अवेयर रहिए। कोई भी पेमेंट वगैरह पर्सनल रीडिंग के लिए उस व्हाट्सअप नंबर पे मत करिए, ठीक है। थोड़ा सा आप बहुत ही आ, मुझे लगता है कि आप सभी समझदार हैं, तो इस बात को आप समझेंगे कि कौन आपको मैसेज कर रहा है। मैं अधिकतर रिप्लाई बहुत कम करती हूँ। कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट कोई मैसेज होता है कमेंट सेक्शन में, उसी पे मैं रिप्लाई देती हूँ, अधिकतर मैं नहीं करती हूँ। तो ध्यान रखिएगा कि किसका रिप्लाई आ रहा है, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपको पर्सनल रीडिंग करानी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ही चेक कीजिएगा, वहाँ जाके मुझे एक नंबर मिलेगा, व्हाट्सअप नंबर है मेरा, वहाँ जाके मुझे मैसेज कीजिएगा, सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। तो थोड़ा सा अवेयर रहने के लिए मैं आपको ये बता रही हूँ, ठीक है। चलिए आज की रीडिंग में चलते हैं। आज मैंने लिया है ज़ोडिएक साइन Mesh Rashi, ठीक है। हो सकता है कि देखिए आप ऑलरेडी लेट हो चुके हैं हम, ठीक है, तो और और जो साइन है इस मंथ मैं नहीं ले पाऊँगी, ठीक है। एक या अगर आप कोई साइन मुझे देते हैं तो मैं ज़रूर उसके बारे में नवंबर माह में बता सकती हूँ। अदरवाइज़ मैं इस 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 मंथली बहुत ज़्यादा बिजी हूँ तो स्किप करूँगी मैं, ठीक है, मंथली रीडिंग्स को। चलिए एक एक या दो रीडिंग्स और करूँगी, तो आप किसी ज़ोडिएक साइन को चाहते हैं तो मुझे बिल्कुल बताइएगा, ठीक है। अभी तक मैंने जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस डाल दी है, ठीक है, वर्गोस डाल दिया है, कैप्रिकॉन डाल दिया है। अगर आपको और किसी साइन का चाहिए तो मुझे बताइएगा, ठीक है। एरीज़ में डाल रही हूँ आज, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एरीज़ यानी कि Mesh Rashi वालों के लिए नवंबर माह कैसा रहेगा, पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ, ठीक है। सबसे पहले लव लाइफ को चेक यानी कि पर्सनल लाइफ को चेक कर लेंगे। ऑल राइट गाइस, शफलिंग कर लेते हैं आपकी डेक की। देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि सबसे पहले जानना ज़रूरी है कि आपके दिलो दिमाग में अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर क्या चल रहा है, तो वही चीज़ मैं देख देखने वाली हूँ, ठीक है। एरीज़, आपकी पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा है, चेक करते हैं आपके दिलो दिमाग की बात। We have the tower and queen of cups. मुझे लगता है कि आप किसी के प्यार में हैं और डेफिनेटली बता नहीं रही हैं, लेकिन अचानक कुछ ऐसा हुआ है कि आप कुछ अपना प्यार जो है एक्सप्रेस करना चाहते हो। मुझे ऐसा लग रहा है कि या तो ब्रेकअप जैसी स्थिति है, आप किसी के प्यार में हो लेकिन ब्रेकअप जैसी स्थिति है, या फिर आप कुछ बोल नहीं पा रहे हो, ठीक है, और वो कहीं और अटैच है, मुझे ऐसा लग रहा है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि ये चीज़ें वर्कआउट नहीं होगी, ऐसा फील हो रहा है आपको, ठीक है। चलिए और देखते हैं।
एरीज के दिलो दिमाग में क्या चल रहा है? Love लाइफ नवंबर माह। यस आपसे किसी से कम्युनिकेट करना चाहते हो, बहुत ज़्यादा बातें करना चाहते हो, पार्टनरशिप आपकी ऑलरेडी मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, ठीक है। ये जो इंसान है जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं वो आपके वर्क प्लेस से भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए ऐसा है कि आप इनकी पार्टनरशिप के बारे में, मतलब ये जो इंसान है आपसे पार्टनरशिप के अलावा भी, मतलब आप जो है इस इंसान से आगे तक सोचते हो, यानी कि एक एट ऑफ वॉन्स की एनर्जी लव एरोज़ को बताती है। यस, ये यानी कि आप जो है इस पार्टनरशिप को या फिर इस दोस्ती को आगे बढ़ाना चाहते हो, ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। एक बार और लूँगी। एरीज नवंबर माह पर्सनल लाइफ क्या चल रहा है दिलो दिमाग में? आप चुप हैं, मौन हैं, बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव होते जा रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि आप गार्ड करके चल रहे हैं, ठीक है। किसी को अगर दिल की बात बतानी है तो बिल्कुल अपने आप को गार्ड मत कीजिए, बिल्कुल फ्रंट होके बिल्कुल हिम्मत और ताकत रख के बता दीजिए, ठीक है। यहाँ पे हाई प्रिस्टेस आप हो सकता है किसी से सीक्रेटली लव करते हैं लेकिन कह नहीं पा रहे हैं, ठीक है, हेजिटेशन हो रही है आपको, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपको गार्ड करके चल रहे हैं, भरोसा दिलाना चाहते हैं लेकिन बिना कहे चलेगा नहीं काम, ठीक है। तो जब भी आप किसी प्यार में हो तो यस आप सीधी सादी बात कीजिए, उलट पुलट करके या फिर चीज़ों को घुमाइए मत, ठीक है। कुछ सीक्रेट रखना भी गलत है, अगर आप प्यार में हैं तो बताना ज़रूरी होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं जो भी सिचुएशन है उसमें आगे क्या है, जिनके बारे में आप पूछें उनकी मनोदशा क्या है, चलिए देखते हैं क्या एनर्जी है नवंबर माह में उनकी। एरीज के पार्टनर कोई भी हो सकते हैं, मेल फीमेल, उनकी एनर्जी बताइए यूनिवर्स। नवंबर माह एरीज के पार्टनर की एनर्जी बताइए। चलिए चेक कर लेते हैं। We have first chakra archangel Michael, patience, दो कार्ड मेरे पास आए हैं, all right, patience and man holding a coin, ठीक है। और यहाँ पे बॉटम में देखिए woman holding a heart. Hmm yes, मुझे ऐसा लगता है कि या तो आप वर्क प्लेस पे मिले हो या फिर आपकी दोस्ती तो है ही है, ठीक है। आप इन इस पार्टनर को काफ़ी दिनों से जानते हो, लेकिन अब आप में लव वाली फीलिंग्स हो रही है, मतलब ये आपके पार्टनर की एनर्जी है, ठीक है। तो एरीज आपके पार्टनर इस तरह से सोच रहे हैं कि आपसे कुछ लव अफेयर किया जाए, ठीक है, यानी कि आपके रिश्ते में आगे बढ़ना चाहते हैं, या फिर इनकी एनर्जी ये है कि अपने आपके साथ ही स्टेबल लाइफ जीना चाहते हैं, आपके साथ लॉन्ग टर्म तक चलना चाहते हैं। और ये आपके साथ चीज़ें, मतलब जैसे कहते हैं ना कि एक सीधा रास्ता था लेकिन हमने दूसरे रास्ता पकड़ लिया, ठीक है, यानी कि हमारी इंट्यूशन कुछ बोली और हमने एक रास्ता चेंज करके दूसरा रास्ता पकड़ा है जो कि बिल्कुल सही लगता है इनको, ठीक है। आ, मुझे यहाँ पे ऐसा भी लग रहा है कि यहाँ पे ये जो है आपसे सिक्योरिटी या कोई कमिटमेंट मांगना चाहते हैं, ठीक है। बहुत पेशेंस चल रहे हैं आपके लिए कि यस आप जैसे भी करो धीरे धीरे या फिर जो भी है आपकी सिचुएशन उसमें बहुत ही काम होके चलना चाहते हैं। और आपको एक दोस्त, बेस्ट दोस्त, एक सलाहकार, एक न्यू लव की एनर्जी मुझे यहाँ पे आ रही है। आप इनकी ज़िंदगी में एक, जैसे कहते हैं ना कि बहुत अच्छे सलाहकार या बहुत अच्छे दोस्त बन के आए हो, ठीक है। लेकिन ये अपना दिल जो है आपको देने के लिए रेडी है, ऐसा उनकी मेन एनर्जी बता रहा है, ठीक है। Number thirty five, sixteen, forty three, forty four आपकी एज हो सकती है या फिर कोई ना कोई नंबर आपसे जुड़े होंगे, ठीक है। तो इनकी एनर्जी ये है कि आपको बहुत पसंद करने लगे इन दिनों, ठीक है, और आपको कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में लाना चाहते हैं, आपके रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं, ऐसा मुझे इनकी एनर्जी दिख रही है। एक्चुअली ये जो है आपसे स्टेबल कुछ चाहते हैं, ठीक है, ये एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। चलिए और देखते हैं इनके बारे में क्या है। एरीज के पार्टनर की एनर्जी बताइए यूनिवर्स, नवंबर माह पर्सनल लाइफ या लव लाइफ। इन दिनों एरीज के पार्टनर इस रिलेशनशिप को कैसे देख रहे हैं? नाइन ऑफ कप्स, फीलिंग्स क्या हैं एरीज के पार्टनर की? थ्री ऑफ वॉन्ड्स, एक्शन क्या लेंगे नवंबर में? फूल, चाहते क्या हैं? नाइट ऑफ वॉन्ड्स, और यहाँ पे देखिए पेज ऑफ कप्स। ये एक्चुअली आपसे बात करना चाहते हैं, खुद की ओर से इनिशिएट करना चाहते हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा ये आपसे कुछ सॉलिड चाहते हैं। देखिए मुझे यहाँ पे इनकी एनर्जी लग रही है आपसे इन एंड आउट की, बहुत ज़्यादा ये इन एंड आउट करते हैं, चाहते ये हैं कि आप कुछ इनको इंडिकेशन दें, ठीक है। सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी तो चाहते हैं, लेकिन ये आपके रिलेशनशिप को सबसे पहली बात है कि ये खुद होके इनिशिएट करना चाहते हैं। मुझे लगता है कि इन्होंने पहल की होगी, ठीक है, अगर नहीं भी की तो अब ये करना चाहते हैं आपके लिए पहल, ठीक है। यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स आप इनके विश फुलफिलमेंट है, आपका रिश्ता ये आगे तक ले जाना चाहते हैं। इनकी फीलिंग्स ये है कि आपके साथ प्रोग्रेस हो, आपके साथ बातें हों, आपके साथ चीज़ें आगे बढ़े, और ये यहाँ लॉन्ग डिस्टेंस में है तो ज़रूर आपके आने का वेट करें, आपके कम्युनिकेशन का वेट करें, ठीक है। इनका एक्शन क्या होगा, ये फूल की एनर्जी, यानी कि इनका दिमाग बार बार चेंज हो रहा है एक्शन के लिए, लेकिन ये आपसे ज़ीरो से स्टार्ट करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने कहा ये कोई सॉलिड चाहते हैं आपसे, लेकिन इनका मन थोड़ा थोड़ा भटकता है, ठीक है। फ़िलहाल के लिए क्या चाहते हैं, यस ये आपके साथ न, एक नई शुरुआत चाहते हैं जो कि कैजुअल कनेक्शन की हो, यानी कि परमानेंट अभी नहीं रुकना चाहते आपके साथ, ये डेफिनेटली शुरुआत करेंगे लेकिन एक कैजुअल रिलेशनशिप के रूप में, ठीक है। हो सकता है कि अभी तक आप फ्रेंड जोन में हो तो ये उस बात को बढ़ा के आगे आपसे लव अफेयर करना चाहते हैं, ठीक है। मुझे लिटरली ये दिखाई दे रहा है। चलिए आपकी एनर्जी देख लेते हैं इनके लिए क्या है। एरीज की एनर्जी बताइए इनके पार्टनर के लिए, नवंबर माह लव लाइफ, मैरिड अनमैरिड दोनों के लिए, तो जिस तरह से आप मैच किए उस तरह उस तरह से लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिए, indecision, first chakra archangel Gabriel, फाइन फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट और यहाँ पे देखिए जर्नी। यस एरीज आपकी क्या मूड है, आपका इस रिलेशनशिप में क्या मूड है? तो आप इनडिसीजन में हैं, आपके पास दो ऑप्शन रहते रह सकते हैं, ठीक है, हो सकते हैं, और आपके पास दो राहें भी हो सकती हैं, यानी कि अगर आपका career सही नहीं है तो डेफिनेटली आप career को चुनें या अपने पार्टनर की बात सुनें, ये आपको समझ नहीं आ रहा, ठीक है। ओवरऑल मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आप एक जर्नी यानी कि कोई न्यू स्टार्ट करना चाहते हैं। जर्नी के कार्ड के बहुत सारे मतलब होते हैं, लेकिन यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है या तो कोई न्यू जॉब की तलाश में आप शहर शिफ्ट कर रहे हैं या फिर अपना घर शिफ्ट कर रहे हैं, कुछ शिफ्टिंग आपके या ट्रैवलिंग आपके कार्ड्स में दिखाई दे रही है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप इस इनडिसीजन में हैं, इन इस इंसान के लिए आपने कोई भी डिसीजन नहीं लिया क्योंकि आपके पास दो चॉइसेस हैं, दो राहों पे आप क्रॉस रोड पे खड़े हो, जबकि आप एक डिसीजन लेना चाहते हो लेकिन अभी मन नहीं बताया, लेकिन कुछ कुछ कहना है आपको, ऐसा लगता है कि कुछ सच बात या कुछ अभी तक नहीं कहा था तो वो कहेंगे। और डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि आपके ऊपर कोई ना कोई फाइनेंशियल मतलब जैसे कहते हैं रेस्ट्रिक्शन है, ठीक है। मतलब इस रिलेशनशिप में आपको ये लगता है कि कुछ बंधन है जिसके जिसके चलते मैं आपके लिए या अपने पार्टनर के लिए आप कोई कदम नहीं उठा सकते, ठीक है। इवन आप एक चाहते हैं कि एक नया साइकिल शुरू हो इनसे, एक आपकी नई जर्नी स्टार्ट हो, ठीक है। चलिए और देखते हैं आपके जर्नी जर्नी स्टार्ट हो, ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यस, कुछ शिफ्टिंग आपकी चल रही है या फिर लिटरली कोई ट्रैवलिंग कर रहे हैं आप इनसे मिलने के लिए, ठीक है, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है। चलिए देखते हैं और क्या है। एरीज की एनर्जी बताइए नवंबर माह में अपने पार्टनर के लिए, इस रिलेशनशिप को एरीज कैसे देख रहे हैं। फोर ऑफ पेंटिकल्स, फीलिंग्स क्या हैं एरीज के पार्टनर की, एरीज के पार्टनर के लिए एरीज की। फाइव ऑफ पेंटिकल्स, एक्शन क्या लेंगे एरीज, टेम्परेंस, क्या चाहते हैं अपने पार्टनर से, क्या चाहते हैं ये। दो कार्ड मेरे पास आए हैं, यानी कि knight of pentacles and ten of cups. बिल्कुल समझ आ गई पूरी बात। और यहाँ पे देखिए जजमेंट, ये जो इंसान है मुझे ऐसा लगता है कि या तो आपने इनको पहले रिजेक्ट किया था, शादी का प्रपोजल हो सकता है, या फिर इन्होंने आपको रिजेक्ट किया था, ठीक है, लेकिन आपकी चीज़ें वापस कंटिन्यू हो रही है। हो सकता है कि आप पास्ट में बिछड़ गए थे, वापस एक साथ हो रहे हैं, आप कहीं दोबारा मिले हैं, ठीक है। इन्होंने अपनी फीलिंग्स को, अपनी सारे जज्बात को छुपाया है आपसे, ठीक है। और डेफिनेटली ये एरीज़ आपकी आपकी reading है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपकी एनर्जी की कुछ छुपा रहे हैं, बता नहीं रहे हैं। अपने पार्टनर की जो फीलिंग्स है वो अपने दिल में छुपा के आपने बैठा है, ठीक है, बैठे हो। और आप डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि ये जो फोर ऑफ पेंटिकल्स यानी कि आप कुछ अभी रिलेशनशिप में इनको बताना नहीं चाहते, ठीक है, एक्चुअली क्लियरिटी आप नहीं देना चाहते, मुझे ऐसा फील हो रहा है। इवन यहाँ पे देखिए मेन एनर्जी आपकी जजमेंट की है, यानी कि आप जो है उनको रियलाइज़ होता है आपको कि यस इस पार्टनर से चीज़ें सही फिक्स हो सकती है, एक नई जर्नी स्टार्ट हो सकती है, तो आप रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं, लेकिन फ़िलहाल के लिए आपने पॉज लिया हुआ है, कुछ बोल नहीं रहे, चुपचाप सब चीज़ दिल में दबाया हुआ है सब कुछ, ठीक है। आपकी फीलिंग्स क्या है, बहुत ज़्यादा कोल्ड हो रहे हो। जैसे ही मैंने बताया कि यस आपने सब कुछ दबाया हुआ है, कुछ बताना नहीं चाहते क्योंकि आपको अभी इनडिसीजन है इस रिलेशनशिप के लिए, ऐसा मुझे यहाँ पे आपके आपके एनर्जीज़ और आपकी करंट एनर्जीज़ लग रही है, ठीक है। टेम्परेंस का कार्ड यानी कि आप बैलेंस क्रिएट करके रखेंगे इनसे, यानी कि बातचीत तो होती रहेगी लेकिन आप कोई डिसीज़न अभी नहीं बनाने के मूड में है, ठीक है, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं दबाव या किसी का प्रेशर फील होता है, आप किसी बंधन में हैं जिससे छुटकारा पाना चाहते हैं। अब ये क्या चीज़ हो सकती है, career साइड से भी मुझे बहुत से लोगों के लिए बंधन लग रहा है, यानी कि आप, आप फाइनेंशियली स्ट्रांग होना चाहते हैं, उसके बाद इनको कुछ कहना चाहते हैं, तो आपने क्या है इनको होल्ड पे रखा है अभी और कुछ नहीं बताना चाहते। और यहाँ पे देखिए शादी की बात को लेकर आप रेडी हैं, श्योर हैं आप, लेकिन आपकी एनर्जी बहुत ही स्लो है। शादी के लिए कहेंगे लेकिन फ़िलहाल के लिए राइट टाइम नहीं है, आपको ये फील होता है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स, कुछ ना कुछ बंधन के कारण आप अपनी फीलिंग्स को दबा रहे हैं। इवन टेम्परेंस यानी कि बैलेंस क्रिएट कर रहे हैं कि चीज़ें आपके हक में हो, लेकिन आप आएंगे पर बहुत ही स्लो इस रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल ये आपकी लव लाइफ की सिचुएशन थी नवंबर माह में। सिचुएशन पलट सकती है, एनर्जीज चेंज हो सकती है, यस बिल्कुल हो सकती है। इनकी जो अभी बहुत ही स्लो एनर्जी है आपकी शादी के लिए, वो थोड़ा सा फास्ट भी हो सकती है, अगले महीने देखेंगे, लेकिन इसके लिए आपको subscribe करना ज़रूरी है, ठीक है। तो subscribe कीजिएगा और नेक्स्ट टाइम ज़रूर देखिएगा कि इनकी एनर्जी कहाँ तक बढ़ती है, ठीक है। इसके अलावा मैं अभी, अभी इस वक्त जो है एरीज़ आपकी जो career साइड से है वो वाली पॉसिबिलिटीज़ देख लेती हूँ, ठीक है। तो चलिए career साइड से देखते हैं। हाय एरीज़, आपकी प्रोफेशनल लाइफ को चेक कर लेते हैं हम, क्या पॉसिबिलिटीज़ है नवंबर माह में आपकी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर, आपकी एनर्जी क्या रहेगी वो चेक करेंगे। एरीज़ यानी Mesh Rashi, चलिए देखते हैं आपके लिए क्या है। We have all tied up, journey, indecision and appreciation. और यहाँ पे हीलर ऑफ द एजेस, मुझे ऐसा लग रहा है, वेट अ सेकेंड, हम्म, मुझे ऐसा लगता है आप पुरानी बातों को छोड़कर हील हो रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कुछ लॉसेस फील करें, फील कर रहे हैं आपने, या फिर अपना काम धंधे के, जो चल रहा था वो मतलब आप उस एनर्जी से बाहर आना चाहते हैं। कोई ना कुछ लॉसेस फेस किए हैं, कोई काम नहीं मिल रहा था आपको, जॉब अच्छा नहीं था, सेटिस्फेक्शन नहीं था, काम कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं तो उसमें आपको जितना मिलना चाहिए था वो नहीं मिला, यानी कि अनसेटिस्फाई पहले थे आप, ठीक है। लेकिन अब उस चीज़ से उभर के आप अपने आप को एक क्रिएटिव बनाना चाह रहे हैं और भी एनर्जेटिक बनाना चाह रहे हैं और एक्शन ओरिएंटेड बना चा, बनाना चाह रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। और नवंबर माह में देखिए आपको हर तरीके से स्टकनेस महसूस हो रही है, यानी कि आपको कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन फिर भी आप एक रिस्क लेके या समझ लीजिए कि एक न्यू स्टार्ट आप कर रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोगों की एक जर्नी स्टार्ट हो रही है जिसमें कि आप न्यू जॉब कर रहे हैं या फिर अपने कुछ काम में चेंजेस करके उसको नएपन से कर रहे हैं, ठीक है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे ऑफिस शिफ्ट हो रहा है, घर शिफ्ट हो रहा है, या फिर लिटरली आपकी कहीं ट्रांसफ़र हो गई है, ऐसा मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। जिस तरह से आपसे मैच करे उतने उस तरह से लीजिएगा। मुझे यहाँ पे लग रहा है कि कोई ना कोई शिफ्टिंग, कोई ना कोई ट्रैवलिंग आप career side से कर रहे हैं, जिसके कारण आप इनडिसीजन में हैं, जिसके कारण आप बहुत ज़्यादा बंधा हुआ फील कर रहे हैं। जो करना चाहते हैं वो चीज़ें आपकी वर्कआउट नहीं हो रही है और आप चाहते हैं कि जो आपने चुना है उसके लिए आपको अप्रिशिएशन मिले, ठीक है। जो चीज़ है आपके पास वो भी कम नहीं है, लेकिन यस आप फिर भी चाहते हैं कि जो मैं नया स्टार्ट कर रहा हूँ, जो मैं जर्नी स्टार्ट कर रहा हूँ, वो आगे तक सक्सेसफुल रहे, ठीक है। इसके लिए आप लोगों को आपको लोग सपोर्ट करें और यहाँ पे बहुत कुछ आप इनडिसीजन से बाहर निकलें, आपकी ये एनर्जी है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यस ये एनर्जी जो है आपको एक नए रूप में मिलेगी और आप पिछली पिछली बातों को छोड़कर एक नया सिलसिला या नया साइकिल शुरू करेंगे अपने career या जॉब का, ठीक है। कुछ लोगों का नया जॉब लग सकता है, कुछ लोगों की शिफ्टिंग हो सकती है, ट्रांसफ़र हो रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है। ट्रांसफ़र अभी आपको अनकंफर्टेबल फील हो रहा है लेकिन बाद में जाके सही रहेगा, ठीक है। इन डिसीजन में है आप हैं तो थोड़ा सा पॉज ले लीजिए, अपनी चीज़ों को करना चाहते हैं, कुछ न्यू स्टार्ट करना चाहते हैं और आपका मन अभी नहीं बना हुआ है तो थोड़ा सा पॉज लेके चीज़ों को मन से शांत ढंग से सोचिए, ठीक है। हो सके तो किसी से राय लीजिए, आपका जो डिसीज़न होगा आपके फेवर में होगा, ठीक है। अपनी गट फीलिंग को फॉलो कीजिए, वो जो सच कहेंगी वही आपको करना है, ठीक है। तो हीलर ऑफ द एजेस यानी कि आप जो फेस करते आए हैं उससे आपकी हीलिंग आपको ज़रूर मिलेगी, ठीक है। उभरते हुए नज़र आ रहे हैं, जो लॉसेस वगैरह जो भी आपने नेगेटिविटी फेस की है अपने career साइड से, वो आप कुछ हद तक आपको बैलेंस करेगी और डेफिनेटली आप उस चीज़ से उभर कर बाहर आएंगे, ठीक है। चलिए और देखते हैं, टैरो से देख लेते हैं आपकी क्या एनर्जी है। नवंबर माह, प्रोफेशनल लाइफ, एरीज। चलिए देखते हैं क्या है। देखिए यहाँ भी seven of swords, two of cups, queen of cups, ace of wands and five eight of cups. मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें जो है आप जिस बारे में इनिशिएट करना चाहते हैं या कुछ नयापन करना चाहते हैं तो उससे पहले आपको कुछ छोड़ना भी पड़ रहा है, ठीक है। कुछ आदतें, कुछ पैटर्न्स, कुछ लिटरली कोई जॉब है जिसको आप छोड़ के डिसअपॉइंटमेंट फेस कर रहे थे, अनसेटिस्फाइड थे, तो उसको छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। कुछ इनिशिएट, कुछ मतलब जैसे कुछ नयापन करने के लिए आपने शुरुआत कर दी है, ठीक है। कोई सिचुएशन ऐसी है जहाँ पे आप बिल्कुल अनसेटिस्फाई थे, वो छोड़ के आप आगे बढ़ रहे हैं। आपकी कोई पार्टनरशिप में बिजनेस या कोई जॉब या कोई जॉब में मदद कर रहा है, ऐसा मुझे यहाँ पे दिख रहा है। किसी के अप्रोच से आप जॉब लगे हो, ठीक है, ऐसा भी बहुत बहुत से लोगों के लिए लग रहा है। लेकिन ये अगर बिज़नेस करते हो तो कोई ना कोई पार्टनरशिप में आप बिज़नेस कर रहे हो और उससे पहले आपने कुछ छोड़ा है, ठीक है, जहाँ पे आपको डिसअपॉइंटमेंट फेस किया था, ठीक है। अम, कुछ जैसे पार्टनरशिप में ही सही आपको थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना कि चीज़ें अपनी फेवर में लगने लगी है, ठीक है। और कहीं ना कहीं आपको नवंबर माह में ऐसा लगेगा कि जो चीज़ें आप फेस कर रहे थे नेगेटिविटी, वो उससे उभर कर आप थोड़ा सा हील हो रहे हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे लग रहा है कोई पसंद का काम आपको मिल गया है या पसंद का पार्टनर आपको मिल गया है जिसकी वजह से आप थोड़े से पॉजिटिव हो रहे हैं। आप एक बहुत ही पैशनेट स्टार्ट करना चाहते हैं अपनी career की, ठीक है। career साइड से मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ आपको अपॉर्चुनिटी मिली है, एक बहुत अच्छा ऑफर मिला है जिसके कारण आप बहुत खुश हैं, लेकिन पिछली गलतियों से आप थोड़ा सा उभर के बाहर आना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि जो गलतियाँ जो कि आपको नेगेटिविटी देती है, जो आपको रियलाइज़ होती है कि मुझे नहीं करनी है, उससे उभर कर आप रोशनी की किरण यानी कि एक एक जैसे कहते हैं ना कि एक एक क्लियरिटी के साथ आगे बढ़ने वाले हैं कि अब मुझे पहले गलतियाँ दोहरानी नहीं है, ठीक है? तो ये मुझे यहाँ पे आपकी जो बहुत ही मेजर शिफ्टिंग जो चल रही है, वो ये दिखाई दे रही है कि आप पिछली गलतियों से सबक ले चुके हैं, अब गलती नहीं करना चाहते, ठीक है? और पार्टनरशिप में चल रहे हैं, यस, आपको किसी चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं है तो कोई आपका साथ देगा उस चीज़ को लेकर, ठीक है? तो यहाँ पे इनिशिएट जो कर रहे हैं आप किसी चीज़ का नयापन या कोई नई शुरुआत या अपने बिज़नेस को नए ढंग से कर रहे हैं तो उसमें आपका कोई सपोर्टर या बहुत से लोग आपका सपोर्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है? तो ये आज की reading थी नवंबर माह की, आपसे कितनी मैच करी ज़रूर बताइएगा, ठीक है? लाइक कीजिएगा और subscribe करना मत भूलिए। मैं नेक्स्ट reading में ज़रूर मिलती हूँ गाइस, बाय बाय।